नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से simple blouse cutting and stitching. यहाँ पे हम चौंतीस साइज का ब्लाउज बनाएंगे और इसमें मैं आपको हर साइज का भी बताती जाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले जैसे आपका कपड़ा है तो आपको आगे और पीछे के पार्ट निकालने हैं। तो मैंने यहाँ पे देखिए मेरा जो अस्तर था वो एक मीटर था, तो मैंने आगे और पीछे के ये पार्ट निकाल लिए। यहाँ पे जैसे हमें जितना भी कपड़ा चाहिए उसमें हमें तीन या चार इंच चाहिए यहाँ पे गुंजाइश के लिए। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया है, सत्रह इंच की यानी कि चौंतीस इंच की चेस्ट है तो मैंने यहाँ पे सत्रह इंच लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे चार इंच लिया है कपड़ा जो सिलाई के लिए। तो ये हमने चार इंच क्यों लिया है, क्योंकि हम अगर इसमें ढीला भी करना चाहेंगे, जैसे हमने नाप लेने में कोई गलती की है तो उसको हम ढीला करना चाहेंगे तो बड़ी आसानी से हम इसको ढीला कर लेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे चार इंच की गुंजाइश ली है। जो नए लोग हैं उनको नाप लेना नहीं आता है, जैसे उन्होंने नाप लिया चौंतीस इंच का, फिर वो थोड़ा सा टाइट हो गया, तो आप इसको ढीला भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आज आपको अलग तरीके से बता रही हूँ कि जैसे हमारा कपड़ा कैसा भी है, हमें उसकी लंबाई नापनी है पहले इस तरीके से। तो यहाँ पे जो मेरे कपड़े की लंबाई है वो साढ़े पंद्रह इंच है और यहाँ पे हम ब्लाउज बनाएंगे वो तेरह इंच का बनाएंगे। तो देखिए हमें जितनी भी चेस्ट का ब्लाउज बनाना है उसका हमें आधा करना है। जैसे हमें बत्तीस चेस्ट का बनाना है तो उसका आधा करेंगे। तो देखिए हम इस तरीके से ये हो गया हमारा बत्तीस, इसका आधा किया हमने सोलह इंच, हमने यहाँ पे सोलह इंच पे निशान लगा दिया। उसके बाद हमें यहाँ पे गुंजाइश लेनी है चार इंच। जो भी नए लोग हैं वो चार इंच की गुंजाइश लें। तो यहाँ पे देखिए हम चालीस इंच का बनाएंगे तो बीस इंच पे पहले निशान लगाएंगे। उसके बाद देखिए हमने जब चार इंच की गुंजाइश ली है तो यहाँ पे हमें आराम से ये डेढ़ इंच मिल रहा है, तो हमें यहाँ पे गुंजाइश ज्यादा लेनी है और चेस्ट के हिसाब से हमें निशान लगाना है। उसके बाद हम यहाँ पे गुंजाइश रखेंगे चार इंच की। जो भी नए लोग हैं वो इस तरीके से बनाएं और आगे पीछे का पार्ट आपको पहले निकालना है। अब दूसरी बात, यहाँ पे हम इसको ऐसे छोटा बड़ा करेंगे, चाहे कितने भी साइज का है कपड़े को हमें छोटा बड़ा करना है। आगे का पार्ट हमारा कम से कम डेढ़ या एक इंच बड़ा होना चाहिए। जो बड़ा है वो हमारा आगे का, जो छोटा है वो हमारा पीछे का है, इसका ध्यान रखना है। तो देखिए यहाँ पे हमें अपने ब्लाउज की लंबाई बनानी है तेरह इंच की, तो मैंने यहाँ पे चौदह इंच लिया है पीछे का पार्ट और इस तरीके से हम इसको करेंगे डबल, और ये डबल है आगे पीछे के दोनों, फिर हमने इस तरीके से डबल किया। तो यहाँ पे जो खुली वाले पार्ट है यहाँ का ध्यान रखना है कि यहाँ पे हम आरूमल का निशान लगाएंगे, जो बंद वाली साइड है वहाँ पे हम गले का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए आसान और सरल तरीका, चाहे आप कितनी भी चेस्ट का ब्लाउज बनाएं, साढ़े पाँच इंच के आप शोल्डर लें, चाहे आप बत्तीस इंच का बनाएं, चाहे चौंतीस का या छत्तीस का या चालीस का। अब यहाँ पे जैसे हम चौंतीस इंच का बना रहे हैं तो साढ़े पाँच इंच के लेंगे आरूमल।
अब यहाँ पे हम 38 और 40 इंच का बनाएंगे, 36 का बनाएंगे तो हम यहाँ पे लेंगे आरुमल 6 इंच के। अगर हम यहाँ पे 34 या 32 या 30 इंच का बनाएंगे तो हम आरुमल लेंगे 5.5 इंच के, इसका ध्यान रखना है। आधा इंच की दूरी रखते हुए हमें ऐसे गोलाई का निशान लगाना है। उसके बाद गले की जो हम गोलाई रखेंगे वो हम ऊपर से लेंगे 2.5 इंच, क्योंकि हमें गला गोल चाहिए, और नीचे हम लंबाई रखेंगे 6 इंच की। इस तरीके से हमें बनाना है पहले चौकुटा निशान, उसके बाद बनाना है यहाँ से गोलाई। और जैसे मैंने आपको बताया जो खुले वाले पार्ट है यहाँ पे हम आरुमल का निशान लगाएंगे। ये हमारे आरुमल है, ये हमारा गला है। इसी तरीके से आपको हर साइज में कटिंग करना है। और देखिए वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए। जो भी कुछ आप सीखना चाहते हैं तो वो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी सारी कमेंटें पढ़ती हूँ। और जो लोग सिलाई सीखना चाहते हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पे देखिए शोल्डर जुड़ा हुआ है, उसको हमने अलग किया। अब यहाँ पे हमने ये जो पीछे का पार्ट है ना छोटा है लंबाई में, उसको निकालना है। इस तरीके से देखिए ये लंबाई में छोटा है, इसको हटाएंगे। अब हमें आगे की साइड क्या करना है, हर साइड में आधा इंच हमें यहाँ पे आरूमल का ध्यान से कटिंग करना है। इससे क्या है कि हमारी जो बाजू में झोल आती है वो नहीं आएगी। हर साइज में आपको इसी तरीके से काटना है। बीच में यहाँ पे जुड़ा हुआ है, इसको भी अलग करेंगे। हर साइज में आपको कम से कम तेरह इंच पे, साढ़े तेरह इंच पे निशान लगाना है। तो मैं यहाँ पे साढ़े तेरह इंच पे लगा रही हूँ। इससे क्या तीरा हमारा ऊपर की साइड नहीं जाएगा। देखिए एक इंच हमें ऊपर की साइड लेना है और इसको हमें नीचे की साइड ऐसे गोलाई में इस तरीके से टक्स का निशान हम लगाएंगे, क्योंकि चौंतीस इंच है तो साढ़े नौ इंच पे लगा लेंगे। अगर हमारी चेस्ट यहाँ पे चालीस या अड़तीस या छत्तीस है तो हम यहाँ पे दस इंच पे टक्स का निशान लगाएंगे। बस इतना ही करना है। अब यहाँ पे हमारी बत्तीस या चौंतीस या तीस इंच है चेस्ट, तो हम साढ़े नौ इंच पे निशान लगाएंगे। तीरे का निशान हम तेरह या साढ़े तेरह इंच पे लगाएंगे, इसका ध्यान रखना है आपको। अगर आपकी चेस्ट बत्तीस या चौंतीस या तीस इंच है तो आप यहाँ पे तेरह इंच पे निशान लगाएं। अगर आपकी चेस्ट यहाँ पे चालीस, अड़तीस या छत्तीस इंच है तो आप यहाँ पे साढ़े तेरह इंच पे निशान लगाएं। अब देखिए अगर आपकी चेस्ट कम है, जैसे मेरी यहाँ पे चौंतीस इंच है तो मैं यहाँ पे तेरह इंच पे निशान लगा रही हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे गोलाई का निशान लगाते हुए तो मुझे यहाँ पे साढ़े तेरह इंच का कपड़ा मिल रहा है। आधा इंच मेरा सिलाई में जाएगा नीचे की साइड, आधा इंच ऊपर की साइड जाएगा। आपको हैवी चेस्ट में साढ़े तेरह इंच पे निशान लगाना है। उसके बाद आप यहाँ पे गोलाई का निशान लगाएंगे तो आपको यहाँ पर चौदह इंच हो जाएगा। अगर आप लोग तीरे के बारे में और ज्यादा सीखना चाहते हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल में देखें, इसका प्ले लिस्ट मैंने अलग से बनाया। तीरे को हम कैसे कटिंग करें वो भी हमारा ऊपर की साइड ना जाए। बहुत ही आसान और सरल तरीके से तीरे के बारे में बताया है, क्योंकि तीरा ब्लाउज की लंबाई के हिसाब से लिया जाता है और हैवी चेस्ट है तो उसके हिसाब से भी लिया जाता है कि तीरा हमारा ऊपर की साइड ना जाए। अब यहाँ पे देखिए हमें अपना जो भी फिटिंग का कपड़ा है वो निकालना है। जैसे हमारा चौंतीस इंच है तो हम यहाँ पे साढ़े आठ इंच अपना फिटिंग का निशान लगा लेंगे इस तरीके से। अगर हमारा यहाँ पे छत्तीस इंच है तो हम यहाँ पे नौ इंच पे निशान लगाएंगे फिटिंग का। अगर हमारा यहाँ पे चालीस इंच है तो दस इंच पे हमें ऐसे करके अपना फिटिंग का निशान निकालना है। उसके बाद हम उसको आधा करेंगे। तो जैसे हमारा यहाँ पे है साढ़े आठ इंच, तो साढ़े आठ इंच का हम आधा करेंगे तो यहाँ पे आएगा हमारा ऐसे करके सवा चार इंच। ये प्लेट हमारी मेन होती है बीच की, ये हमारी एकदम बीच में आनी चाहिए। उसके बाद एक निशान हमारा यहाँ पे रहेगा जो हमारा टक्स का निशान है, और यहाँ पे हम दो दो इंच की दूरी रखते हुए इनको भी निशान लगा लेंगे। तो हर साइज में हमारा दो दो इंच यहाँ पे दूरी होनी चाहिए, इसका ध्यान रखना। अब देखिए जो भी लोग सिलाई सीख रहे हैं वो लोग बोल रहे हैं कि हम पे ब्लाउज बनाना नहीं आता है, तो आप लोग देखिए एक बार में नहीं सीख पाएंगे, आपको बनाते रहना है ब्लाउज और सूती कपड़े पे बनाएं। उसमें क्या है, अच्छी सफाई भी आती है और अगर आप पे थोड़ी गलती भी हो जाएगी तो आप उसको सही भी कर सकते हैं। अगर आप साड़ी के कपड़े पे बनाएंगे तो फिर थोड़ा आपको कठिन लगेगा। सूती कपड़ा लेंगे, कॉटन का लेंगे, उस पर अच्छे से आ जाएगा और आपका ब्लाउज कभी ख़राब भी ना होगा। और यहाँ पे देखिए आधा इंच हमें तीरे का कटिंग करना है हर साइड में। इससे क्या, जब हम प्लेट डालेंगे तो ये बराबर आएगा। ये हमारा आगे का पार्ट है। अब देखिए कुछ लोग बोलते हैं पीछे की प्लेट हमें कैसे डालनी है, तो देखिए हम शोल्डर से ऐसे बीच में ऐसे निशान लगा लेंगे। ये रहेगी हमारी पीछे की प्लेट। गले की लंबाई हम यहाँ पे दस या नौ इंच का रख सकते हैं, ग्यारह इंच का भी रख सकते हैं, क्योंकि हमने शोल्डर इसके साढ़े पाँच इंच के लिए हैं। यहाँ पे हम गले की लंबाई रखेंगे दस इंच। ऐसे करके हमें डीप गला बनाना है। अब हमें यहाँ पे अपना जो भी कपड़ा है उसके ऊपर रखना है और बाजू जैसे हमें ये मैंने अलग से कपड़ा रखा है अस्तर का, तो ये क्या है, बाजू निकालनी है हमें। तो देखिए यहाँ पे हमारे जो कपड़े की लंबाई है वो पंद्रह इंच है और इसकी जो चौड़ाई है वो साढ़े पंद्रह इंच है। कपड़ा हमारा ये डबल है, तो यहाँ पे हमें काफ़ी लंबाई मिल रही है। अगर हम लंबाई में बाजू बनाएंगे दस या नौ इंच की तो आराम से आ जाएगी, तो हम उसको ऐसे करके निकालेंगे। अगर हम यहाँ पे छोटी बाजू बना रहे हैं तो हमें चौड़ाई भी चाहिए, तो हम क्या करेंगे, कपड़े को हमें ऐसे करके डबल करना है। यहाँ पे हम इसकी जो चौड़ाई लेंगे कपड़े की वो लेंगे अठारह इंच की।
अब देखिए हमें ऐसे करके डबल करना है और यहाँ पे हम तीन इंच लेंगे। अब हमारे यहाँ पे कपड़े की जो लंबाई है वो सात इंच है, तो छः इंच की हमारी बाजू तैयार रहेगी। तीन इंच हमने ये ले लिया, इसको हमें ऊपर की साइड ऐसे लेके जाना है। आधा इंच यहाँ पे भी काटेंगे, जो हमारी ये बाजू की मोरी है इसको जैसे हमें ऐसे फिटिंग करना है। ये जुड़ा हुआ है। अब यहाँ पे हमारा एक कपड़ा बचा हुआ है, तो इसमें से हमें हुक वाली पट्टी निकालनी है और गले की पट्टी निकालनी है। तो देखिए आरोमल का जो कटिंग का कपड़ा है उसको हमने बीच में से काट लिया। कपड़े को हमें देखिए कैसे भी तिरछा करना है, ऐसे करके तिरछा किया, बीच में से काटा और इसकी हम पट्टियां निकालेंगे एक एक इंच की। अगर आप पाइपिंग लगाना चाहते हैं तो जो आपका साड़ी का कपड़ा है उसमें से काटें। मैं अंदर वाली पट्टी लगाऊंगी तो मैं यहाँ पे अस्तर की पट्टियाँ काटूंगी। तो यहाँ पे देखिए पट्टियों को हम ऐसे करके जोड़ेंगे, इस तरीके से सारी पट्टियाँ जोड़ेंगे। अगर आप पे गले में पाइपिंग लगाना नहीं आता है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल में देख लें, मैंने गले को तैयार करने के कई तरीके बताए हैं, आसान और सरल। पाइपिंग का प्लेलिस्ट हमने अलग से बनाया है जिसमें हमने गले को आसान और सरल तरीके से तैयार करके बताया है। ये हमने पट्टी निकाली है वो हमारी अंदर वाली रहेगी और एक पट्टी हम काज वाली बनाएंगे जिसमें हम साड़ी का कपड़ा इसके ऊपर रख के बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा साड़ी का कपड़ा है उसको हम डबल करके रखेंगे। तो देखिए हमें सबसे पहले अपना पीछे का पार्ट निकालना है और साड़ी का कपड़ा थोड़ा बड़ा ही रखेंगे। तो ये देखिए बंद वाली साइड है, वहाँ पे मुझे अपना पीछे का गला रखना है और जो खुली वाली साइड है यहाँ पे हम अपने आगे के पार्ट रखेंगे और नीचे हम अपना तीरा रख लेंगे क्योंकि इस कपड़े की चौड़ाई कम है। अगर कपड़े की चौड़ाई ज़्यादा होती तो हम यहाँ से भी अपना तीरा निकाल लेते। तो इसके देखिए गले को हम बाद में काट लेंगे और ये नीचे का तीरा ये ऊपर का पार्ट है हमारा। अब हमें बाजू निकालनी है। देखिए इतना कपड़ा बचा हुआ है हमारे पास, तो हम क्या करेंगे, इसको हमें डबल करना है ऐसे। इसमें लगी है पाइपिंग, इसको निकाल लेंगे।
बाद में लगाएंगे। ऐसे हमने डबल किया। अब हमारी जो अस्तर की बाजू है वो हम इसको ऐसे रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें कम मिल रहा है साड़ी का कपड़ा, तो उसी के हिसाब से हम बाजू की लंबाई रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे कितना है, ये छः इंच का लंबाई में कपड़ा है, तो इसको हमें छोटा करना है अस्तर वाली जो बाजू है। तो ये हमारी बाजू है, तो ये हो गई हमारी बाजू। ये हमारे आगे के पार्ट है। तो देखिए आगे के पार्ट हम किस तरीके से रखेंगे, पहले हमारा जो कपड़ा है उसको हमें ऐसे रखना है और ऐसे करके आगे के पार्ट रख के पहले हमें सिलाई लगानी है। तो अगर आप स्टिचिंग नहीं आती है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल में देख लें, इसका प्लेलिस्ट मैंने अलग से बताया कि अस्तर वाले जो ब्लाउज है उनको हम कैसे जोड़ें और कैसे इनकी स्टिचिंग करें। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कुछ पूछना है या सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। जैसे मैंने आपको बोला मैं आपकी सारी कमेंटें पढ़ती हूँ। और जो लोग सिलाई सीखना चाहते हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।